हमारे दूसरे चैनल की वीडियो से बताएं को सब्सक्राइब करें अगर आप इसलाम से एलेटेड़ वीडियो देखने चाहते हैं हम दूसरे लिजयें के लोग है और आप Islam है हम इसलाम सीखना चांदते हैं सिरूसली तो हम वीडियोस देखेंगे बहुत सारे इसलाम से रिलेटेट इस चैनल पे की ए? देखते हैं मुझे मुझे पता तो यह बतावोँ करते हैं इमेल्स मे करते हैं और यह परसनली मेरे दोस ने भेजिया है तो इस वीडियो देक्शन देखे देखते हैं मुझे पेसे कुछ मालूम ने है कुछ पता यूडिय के बारे में मुझे का टाइटल है हजरत मुसा एंड फेरोन स्टोरी इन उर्दू हिंदी ठेक है तो सिर्थ भी कहा रहा मुझे नो आइडिया बिलकुल भी 0% आइडिया है इस वीडियो का तो वीडियो का लिंक डिस्क्रीशन तो पका जाके रहे हैं तो चैनल के सब्सक्राइब कर दें पका हमारे तो बिए शाट कर रहे हैं मान्टू आखिरकार मुसा अलैससलाम को अल्लाह का हुक्म हुआ के रातो रात तो मेरे बंदों को लेकर निकल जा दूसरी जगा यूं इर्शाद होता है हमने मुसा की तरफ वही नादिल फर्माई के रातो रात मेरे बंदों को ले चल चुनाचे सब बनी इसराइल रात की तारिकिमें निकले वो दर्वाजों पर कोई खास निशान छोड़ कर चलने लगे रात की तारीकी में निकलने का हुक्म इसलिए दिया गया ताकि फिराउन उनके बारे में कोई फैसला न कर सके उन्होंने सुभ होने का इंतिजार न किया उनकी तादाद छे लाक के करीब थी ये सब लोग अपने माल मवेशी और जरूरी सामान साथ लेकर चले फिलस्तीन की तरफ छैलाख अफराद की ये अजीम खिरत थी फिराउन को सुभा सवेरे पता चला तो सोच में डूट गया कि अब हमारी खिदमत कौन करेगा हमारी गुलामी कौन करेगा उसकी हालत पागलों जैसी हो गई आखिर उसने बनी इसराईल के ताकब का हुक्म दिया अल्लह ताला इस मौके पर सूरत शुरा आयात 57 ता साथ में फरमाते है जांसम जांसम कोशन मुशन मुशन में स्की किया रहा है बस फिराउन के लोग सूरज निकलते ही उनके ताकब में निकले यानि फिराउन तुलू आफ़ताब के वक्त ही उनके ताकब में लशकरों की तैयारी के साथ निकल खड़ा हुआ मुसा अले सलाम बनी इसराईल को लिए बाहर अहमर के एक किनारे पहुँचे बाहर कुल्जम बाहर अहमर ही का एक किनारा है उन्होंने पीछे मुड़कर देखा क्या देखते हैं कि फिराउन अपने लाव लशकर के साथ भागा आ रहा है बनी इसराईल खबरा गए कि अब क्या होगा सामने ठाठे मारता समुन्दर और पीछे फिराउन और उसका लशकर अल्लह ताला इस मौकिपर सूरत उशु आरा आयत 63 में फर्माते है हमने मुसा की तरफ वही भेजी कि दरिया पर अपना असा मारो बस उसी दरिया भट गया और पानी का हर एक एक हिसा बड़े पहाड की तरहा खड़ा हो गया समुन्दर लाठी लगने से ऐसा फटा के पानी के दो बड़े बढ़े पहाड़ बन गए यानि समुन्दर के अंदर खुश्च रास्ते बन गए और अत्राफ में पानी के पहाड खड़े हो गए अल्लह ताला ने भी फर्मा दिया सूरा ताहा आयत सतर्तर में है कि तू रातो रात मेरे बंदों को ले जल और उनके लिए समंदर में खुश्क रास्ता बना ले फिर ना तुझे किसी के आप पकड़ने का खत्रा होगा नडर ये सब के सब इन रास्तों से पार चले गए आप जो ही फिरॉन वहां पहुचा पहले तो डरा सहमा के ये क्या हुआ वो भी और उसके सब साथी भी इस सोच में है कि क्या करें खौफ जदा थे इसे में फिरॉन को ख्याल आया कि अगर मुसा और बनी इसराइल यहां से सही सलामत गुजर गए हैं तो हम क्यों नहीं गुजर सकते इसके साथ उसने अपने बोड़े को समुंदर में दाखिल कर लिया उसके पीछे उसके सब साथी भी दाखिल हो गए इधर बनी इसराइल का आखरी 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 आख करते हैं और हम ने बनी इसराइल को दर्या से पार कर दिया फिर उनके पीछे पीछे फिरौन अपने लशकर के साथ जल्म और ज्याददी के इरादे से चला यहां तक कि जब दूबने लगा तो कहने लगा कि मैं उस जात पर एमान लाता हूं कि जिस पर बनी इसराइल इमान लाए हैं उसके सिवा कोई माबूद नहीं और मैं मुसल्मानों में से हूँ लेकिन जब मौत के मरहले शुरू होते हैं तो तौबा कबूल नहीं होती उसने जब ये कहा कि मैं इमान लाता हूँ तो अल्लह ताला ने जवाब में फर्माया जवाब दिया गया कि अब इमान लाता है और पहले सरकशी का तरहा और मुफसिदों में दाखिल रहा सो आज हम तेरी नाश को नजात देंगे ताके तू उन लोगों के लिए बाएसे अबरत हो जो तेरे बाद हैं और हकीकत ये है कि बहुत से लोग हमारी निशानियों से गाफिल है मतलब ये था कि हम तेरे बदन को जमाना घुजरने के बावजूद बाकी रखेंगे ताके तू लोगों के लिए इबरत का सबब बना रहे अल्लह ताला ने उसके बदन को बाकी रखा ताके लोग इबरत पकड़ते रहें और वो बादवालों के लिए निशानी बना रहे ये अल्लह ताला की तरफ से एलान है लेकिन लोगों की अक्सरियत अल्लह ताला की आयात से गाफिल है बनी इसराई उसके जल्म से नजात पाकर समंदर पार चले गई भाई क्या वीडियो है और आप बता है इस चानल की कीमत क्या होगी अपने भाई इस चानल में धुल्थना महिं आगे ले आने बाला हो क Fest और मतल ऐसम Woah ada पहले तु पहले जुलम काता सिगा उल्टे काम करता रहा और अब तु माफी मांग रहा और कबूल नहीं हो तो आइधिंग जो बॉड़ी परी थी वह उनकी वीडियो देखिए थी मैंने जाएंगे ता इसका पर इसका बॉड़ी पर इसका बॉड़ी तो वह तक बढ़ी है कि यह मतलब एक तरह से संदेश था हां पी दूसरे जेडे दूसरे बंदे होंगे ना इंदा निकार पाऊंगे फिर और ना मैं थिंसमारिया वाओ का नॉलजज है किस तरी नॉलजज आज ता कि तरी वीडियो रिविले पांच निटी की वीडियो में ती नॉलजज मिलेगी यह जनत भी आप आपां गलतियां करी जाने करी चाने आपना करी आपन आप नन्यादा गलतियां था पर आप आप सो देगी माफी मांगे लिए बाट फिर और कभूल नहीं है क्या स्वी दिखायों किरे सारे निकल के बंदे यहां पर इज़े को सुबग यह जो आपने पर स तो हम वीडियो खत्म करें इस पहीं देखके तो हमने बुली अच्छी समझी वीडियो आप इता है वह पर समय जाए वीडियो तो शीक्तिद वीडियो खत्म करें वीडियो तो, लाइक शूरू सब्स्वाइब करना ना होलें लवे गयाईस पीस